जय हिंद सर। देखिए, ये आपके सामने एक पेपर लेके आया हूँ मैं। ये एस के आई सामान्य ज्ञान प्रतियोगिता 2021 कराई गई है, स्तर सिक्स से आठ तक के बच्चों के लिए है। देखिए, इन बच्चों को या इनके लेवल का क्या आता है, जो हमारे साथी छः से आठ तक के हैं, उनके घर के या परिवार कोई भी सदस्य हैं, ये पेपर उनको दिखाने की कोशिश करेंगे सर। आपसे हमारा यही रिक्वेस्ट है सर। क्वेश्चन सर देखिए बहुत ही मस्त दिया गया है, आयोजक करता है, जैसा कि मैंने बताया प्रीवियस वीडियोज में कि इसके आयोजन करता है हमारे अजय अजय साहब हैं। अजय प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी प्रतियोगिता करा रहे हैं। और तब तक मैं थोड़ा सा कैमरे में लाइट ला के रखता हूँ। तो इनका सर पेपर है और आप देख सकते हैं कि पेपर ज़बरदस्त है, लेवल बहुत अच्छा है। शायद आपको साफ दिख पा रहा होगा, इसकी मैं कोशिश कर रहा हूँ बार बार कि आपको साफ दिखे। थोड़ा सा लाइट मुझे खुद बढ़ानी होगी, इसके लिए सर थोड़ा सा समय दीजिए मेरे को, एक मिनट। लाइट को थोड़ा सा आगे फ्रंट कैमरे सही करनी पड़ेगी। जी, आपको साफ दिख रहा है तो आपको सही दिख रहा है ना? अगर आपको सही दिख रहा है तो मेरे को भी सही दिखेगा। लाइट जितना भी उसके बढ़ा लीजिए भैया, आपको सही दिख रहा है। या लाइट बंद ही कर दीजिए, कैमरे की लाइट बंद कर दीजिए तो साफ दिख रहा है कि नहीं। ऑफ करने के बाद हाँ सही दिख रहा है, बट उतना सही नहीं दिख रहा। ठीक, अब देखिए सर, पहला क्वेश्चन आपके सामने निम्न में से दीर्घ स्वर, दीर्घ माने बड़ा स्वर है, तो पहला अ दिया है, उ दिया है, बड़ा दिया है, छोटी, बड़ा ही नहीं बोलता, आ बोलते हैं, तो यही है सर, टिक मारा गया, सही मारा गया है। अगला देखिए दूसरा प्रश्न है, इनमें से अल्प विराम का चिन्ह, अल्प विराम यानी कामा लगा करके बिंदी लगाते हैं, सिंगल कामा होता नहीं है, आगे आप देख सकते हैं दूसरे चिन्ह दिए गए हैं। तीसरा सर अधिकार में उपसर्ग है, एक मिनट, अधिकार में देखिए तीसरा वाला, अधिकार में उपसर्ग कौन है, तो अधि है। धार्मिक में कौन सा प्रत्यय है, एक प्रत्यय लगा हुआ है। पांचवा है जो मुश्किल से प्राप्त न हो उसे क्या कहते हैं, दुर्लभ कहते हैं, सी सही है। हाथ मलते रह जाना मुहरे करते पछताना। पंचवटी में समास है द्विगु। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए तो शुद्ध वर्तनी देखिए आदर्श दिया है, आदर्शा दिया है, आदर्श दिया है, तो यही वाला सी वाला सही होगा भैया। अगला उन्नति का विलोम शब्द आप जानबे करते हैं, पदोन्नति हो नहीं सकता है। इधर लाइए भैया, थोड़ा सा ऊपर कर लीजिए, कहाँ गया, हाँ अवनति हो सकता है। चलिए सर, आग का पर्याय, अगला देखिए दसवां पर आग का पर्यायवाची व्योम नहीं है, इसमें आग का पर्याय शब्द नहीं है पूछा तो व्योम, व्योम माने आकाश होता, बाकी है सब आप। और ग्राम का तद्भव है तो गांव होता, आप जानबे करते हैं। बारात का तत्सम रूप पूछा है तो क्या हो जाएगा, वरयात, ये सही है, ठीक है सर। अच्छा, पुस्तकालय में कौन सी संधि, दीर्घ संधि है, पुस्तक धनालय पढ़े ही होंगे आप लोग। अभिधन उदय की संधि कीजिए तो अभ्युदय होता है, जो कि ऑप्शन डी में नजर आ रहा है।
शब्दालंकार के कुल सात भेद होते हैं। आप शायद पढ़े नहीं होंगे, इंटर में पढ़ाया नहीं गया होगा। छः से आठ तक के बच्चों को ये नहीं पढ़ाया गया होगा, ये तो सही बात है। ये प्रश्न थोड़ा सा हाई लेवल का है। श्रृंगार रस रति होता स्थायी भाव। दोहा के प्रथम चरण में जानते तेरह तेरह मात्राएं होती है। आचार्य का पुल्लिंग होगा, आचार्य का पुल्लिंग क्या होगा भैया? आचार्य होगा, क्योंकि आचार्य तो स्त्रीलिंग है ही है। अगला उन्नीसवां दिया, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो भाषा स्त्रीलिंग कैसे है? देखिए प्रभाव हो रहा है, प्रभाव हो रही तो बोलते नहीं है, निर्माण हो रही है बोलेंगे नहीं, निर्माण हो रहा है, विवाह हो रही है बोलेंगे नहीं, विवाह हो रहा है, तो इसलिए भाषा बोली जा रही है, पढ़ी जा रही है वगैरह, तो इसलिए भाषा शब्द स्त्रीलिंग है। क्या कहा, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? ठीक है सर। अगला, कथा का बहुवचन होगा कथाएं, जाहिर सी बात है। जीवन का भौतिक आधार जीव द्रव्य होता है, किताब में जीव द्रव्य दिया, आपको कोशिका लोग बता सकते हैं। अब देखने वाली बात है कि जो मास्टर साहब हैं इसे एक नंबर क्या बच्चों को देते हैं। चलिए बाईसवां क्वेश्चन देखिए सर दिया है, पौधों का कौन सा हिस्सा शोषण करता है? तो पत्ती करती है, जड़ और तना, ये सभी भी हो सकता है, बट विज्ञान के अकॉर्डिंग जड़ों से सर। ठीक है सर, ठीक। अगला प्रश्न सर आपके सामने, स्तनधारियों की लार में कौन सा एंजाइम होता है? तो आप सभी जानते हैं टाइलिन होता है। साफ नहीं दिख पा रहा होगा, मैं क्षमा चाहूँगा, उसे बहुत छोटा लिखा है ना। पालक की पत्तियाँ होती हैं, पालक की पत्तियों का स्रोत किसकी होती हैं? तो सब लोग जानते हैं लौह का होती हैं सर। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सर आपके सामने है, मानव शरीर में पूंछ कौन सी संरचना में संलग्न होती है? तो बड़ी आंत में होती है। घेंघा नामक रोग किसकी कमी से होता है? तो आयोडीन की कमी से हो जाता है। पहले लोग गन्ना कहते थे, गन्ना चूने से होता नहीं, आप सुने रहेंगे अपने बचपन। नींद में से किस रुधिर का वर्ग व्यक्ति सर्वदाता होता है? वर्ग के मतलब वो वर्ग का। नींद में, में से सोडियम की परमाणु संख्या क्या है? सोडियम का ग्यारह है, आप देख लीजिएगा, है वैसे भी। नींद में से कौन सा अम्ल है? अम्ल क्या, अम्ल क्या है? H two S O four है, बाकी नहीं है सर। नींद में कौन सा तत्व धातु है? तो धातु यन है। ठीक है सर, इकतीसवें क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूँ, इकतीसवें क्वेश्चन जी सर। खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या है आप बताइए। खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र आप बताइए। N A H C O three है। ठीक है। नींद में से कौन पोटेशियम का प्रतीक पोटेशियम के से होता है? जाहिर सी बात है। नींद में से कौन जल में घुलनशील है? एन ए सी एल होना चाहिए, एन ए सी एल चौंतीसवां सही है। इलेक्ट्रॉन की खोज करता है जी थॉमसन, सही बात है। जब किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग होता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो अपचयन नहीं, ऑक्सीकरण कहते हैं। कार्य का मात्रक जूल होता है। पानी का घनत्व तो किस ताप पर अधिकतम होता है? चार अंश डिग्री सेल्सियस पे होता है। पानी में डूबी हुई पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती, इसका क्या कारण है? प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का अपवर्तन या प्रकाश का बीजवर्तन दिया है, बीसवर्तन बल्कि दिया है। तो देखते हैं एक बार प्रश्न को फिर से समझने की कोशिश करते हैं। पानी में डूबी हुई पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है, इसका क्या कारण है? उनतालीसवां उनतालीसवां प्रश्न है।
इसका कारण ये तो पहला हो नहीं सकता, बी वाला भी नहीं दिख रहा, सी वाला होता, प्रकाश का अपवर्तन होता, ठीक है सर। किसी वस्तु का क्या लिखा है, किसी वस्तु का प्रतिदिन मनुष्य की आंख, नहीं, प्रतिदिन मनुष्य की आंख में कहाँ पर बनता है, नहीं नहीं, किसी वस्तु का प्रतिबिंब, हाँ प्रतिबिंब हो सकता है, सही करें। किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख में कहाँ पर पड़ता है, तो जाहिर सी बात है रेटिना पे ही पड़ता है, ये तो हम लोग पढ़े हैं, भूले अभी तक नहीं है। और आठ तक के बच्चों को इतना कठिन देंगे भैया, थोड़ा सा लेवल किए हैं हार्ड। निम्नलिखित में कौन सा एक प्रकृति में अचुंबकी होता है? प्रकृति में अचुंबकी क्या है? हाइड्रोजन हो सकता है सर, यही होना चाहिए मेरे हिसाब से, बाकी देखते हैं। जी सर यही सही, नहीं नहीं एक मिनट, ऑक्सीजन है सर, हाइड्रोजन नहीं है, सॉरी ऑक्सीजन होगा क्योंकि इसमें बंद रहती है, ठीक। सदिश राशि पूछा गया, सदिश राशि क्या है, इसका ट्रिक होता पढ़िएगा तो सदिश राशि जी हाँ वेग नहीं है। इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, जाहिर सी बात। लोनार झील किस राज्य में है? उड़ीसा में है कि राजस्थान में है कि महाराष्ट्र में है, कर्नाटक में है? तो उड़ीसा में नहीं हो सकती, राजस्थान में भी नहीं है, ये आपके महाराष्ट्र मुंबई में है, ठीक है सर, महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई। भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? पहले हीराकुंड हुआ करता था, भाखड़ा नांगल बांध आप लोग जनबे करते हैं। सरदार सरोवर नहीं, ये टिहरी बांध है जो उत्तराखंड में पड़ता है सर, ये लेटेस्ट आप जानते रहिएगा, इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसे आप लोग हमारे सभी साथी इसे याद रखेंगे। ये पूछा गया एग्जाम में एसएससी में कि भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा, नदी बांध, ये भाषा जो है लैंग्वेज थोड़ा सा बदल के प्रश्न दे रहा है, इसलिए आप लोगों को देखना होगा सर। सबसे सबसे तीव्र लिखा, तीबू बोल लिखा नहीं, सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर लगाने वाला ग्रह कौन सा है? तो बुध भैया लगाते हैं, बुध जी सबसे तीव्र गति से लगा लेते हैं, ठीक ना सर। अगला प्रश्न, पृथ्वी के सर्वाधिक निकट कौन सा ग्रह है? तो शुक्र है, सब लोग जानते हैं, नहीं कहते हैं शुक्र लौकत हैं, शुक्र महाराज लौक रहे हैं, दिख रहे हैं, है ना सर। तो ये होना चाहिए। क्रिकेट खेल की शुरुआत इंग्लैंड, जाहिर सी बात है इंग्लैंड ही किया है, ऑस्ट्रेलिया भाई तो नहीं किया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड दोनों का राष्ट्रीय खेल यही है। समझिए, समझ में आई बात सर। भारत का क्या हॉकी है, वेस्ट इंडीज़ का कुछ दूसरा, वेस्ट इंडीज़ का मुझे याद नहीं आ रहा, आप बताएंगे कमेंट करके क्या है। चलिए सर, ग्रीन पार्क स्टेडियम की सर अगर बात किया जाए तो ये है आपके कानपुर शहर में स्थित है। नागपुर में भी स्टेडियम है, बंगलौर में भी है, बंगलुरु चिन्ना स्वामी स्टेडियम नागपुर में भी है, कटक उड़ीसा में भी है सर, सब में स्टेडियम है। आप देख लीजिएगा कौन सा स्टेडियम आपकी जानकारी के लिए। हिंदी दिवस सर चौदह सितंबर को, पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अगर सर सत्ताईस सितंबर की दोस्तों बात किया जाए, सत्ताईस सितंबर का जो है डेट, ये भी सर इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको बता, पाँच सितंबर शिक्षक दिवस मैंने आपको बताया, सत्ताईस सितंबर की अगर सर इस डेट की सर बात किया जाए, सत्ताईस सितंबर को हम लोग मनाते हैं विश्व पर्यटन दिवस मनाते हैं। कौन सा दोस्तों मनाते हैं? विश्व पर्यटन दिवस। ये बहुत इंपॉर्टेंट, आप लोग याद रखेंगे, विश्व पर्यटन दिवस पूछा गया कई बार एग्जाम में सर, इसलिए इंपॉर्टेंट, इसलिए मैं इसको आपको इंडिकेट कर दे रहा हूँ। सत्ताईस सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है, ठीक है सर। अच्छा, इसके बाद सर तीन दिसंबर दिया, तीन दिसंबर की इंपॉर्टेंट डेट मैं आपके, आपको बताना चाहूँगा। तीन दिसंबर को सर वैसे तो कुछ है नहीं, आ, नहीं तो मैं आपको बता देता ज़रूर। सर, तीन दिसंबर में तो मेरे हिसाब से कोई है नहीं वैसा इंपॉर्टेंट डे है, आप तो कमेंट करिएगा। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय पक्षी दिवस की दोस्तों बात किया जाए तो बारह नवंबर को मनाते हैं, बारह अक्टूबर को क्या मनाया जाता है, तेरह सितंबर को क्या मनाया जाता है, आप पढ़ डालिएगा। अब देखिए संख्या इतना दिया है ना, तिरालीस नब्बे छः सौ पचहत्तर में नौ का स्थानीय मान, नौ का स्थानीय मान का मतलब देखिए ये नौ भाई साहब यहाँ पे निकल आएंगे। ऐसे स्थानीय मान हम लोग छोटे छोटे थे तभी सर लोग बताते थे, एक दो तीन चार। अब देखिए भैया एक दो तीन चार, चार ठे शून्य, एक दो तीन चार, हम नौ लेके चार शून्य कहाँ पे, ए दो दो चार तो डी में है तो डी सही है। वैसे इसमें तीन है, इसमें दो है तो ये हो नहीं सकता, इसमें तो कुछ नहीं है। श्रेणी देखिए दिया है, में रिक्त पद है, चार बारह छत्तीस एक सौ आठ डॉट डॉट नौ सौ बहत्तर रिक्त पद है। कैसे लगाएंगे इसको, तिरपनवा क्वेश्चन देखिए सर, तिरपन क्वेश्चन का सर तीन सौ बयालीस होगा। कैसे तीन सौ बयालीस होगा सर, इसमें क्या किया गया है देखिए, चार तीन बारह, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस तीन एक सौ आठ होता है, एक सौ आठ में तीन का करेंगे तीन सौ बयालीस हो जाएगा। चलिए देखते हैं, अब कर देते हैं आपके सामने ही रफिंग कार। एक सौ आठ इंटू थ्री, आठ थ्री के चौबीस के चार हासिल दो, तीन शून्य शून्य दो, तीन एक नम तीन, तीन सौ चौबीस, तो तीन सौ चौबीस is the right answer. तीन सौ चौबीस दोनों में सर दिया है, ओ सॉरी तीन सौ चौबीस यहाँ पे दिए होगा, ये नहीं होगा सर, डी वाला होगा, ठीक ना सर। तिरपनवा का डी क्वेश्चन, तिरपन क्वेश्चन का डी वाला सर सही है, आप तिरपन क्वेश्चन के साथ में डी के साथ में जाएंगे। चलिए सर आगे लाइए, इधर आ जाइए सर। फोर्टी फोर क्वेश्चन, चार बटे सात और तीन बटे आठ में कौन सा भिन्न बड़ा? भिन्न अगर आप छोटी बड़ी भिन्न पढ़े होंगे तो निकाल लेंगे इसको। सर निकालने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। चार बटे सात व तीन बटे आठ दिया है ना सर, तो करते क्या है, भिन्न को कैसे बड़ा छोटा निकालते हैं इसके लिए सर क्या करते हैं, इसमें अगर मान लीजिए प्लस ही रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो सर इसमें इस तरह से गुणा तिरिक गुणा करके निकाल लेते हैं, नहीं तो कभी कभी क्या करते हैं, सात त्रिक इक्कीस, तो जिसके हिसाब से सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस बटे सर अपना ये क्या आठ है तो आठ हो जाएगा। ये देखिए आठ चौक को बत्तीस, बत्तीस बटे सात हो जाएगा, तो इक्कीस बटे आठ और बत्तीस बटे सात में आप जाहिर सी बात है यही वाली बड़ी लग रही है, चार बटे सात। देखते हैं उत्तर में क्या मिलता है। जी बिल्कुल यही सही है, चार बटे सात ही। अगला क्वेश्चन सर देखिए, <clears throat> चौंसठ व अस्सी का मस आप लोगों को मालूम है सोलह होना चाहिए, दिया है क्या ऑप्शन में, डी सही है सर, सोलह होगा। कैसे होगा ये चौंसठ और अस्सी का भाग कर लेंगे आप लोग, भाग करके चलिए इधर ही बता दे रहे हैं, जगह तो है। चौंसठ और अस्सी दिया है ना सर, अस्सी का भाग ऐसे भी कर सकते हैं या तो ऐसे भी कर लीजिए सर। कैसे करेंगे उसके लिए सर देखिए, सॉरी इस तरह कहने का मतलब चौंसठ इक्यानवे चौंसठ हो जाएगा सर, घटा दीजिए दस में से छः हो जाएगा, बचा है सात में छः एक के सोलह, सोलह चौंसठ सोलह चौक को चौंसठ, तो सेटिस्फाइड सोलह ही तो क्या, इसलिए सोलह is the right answer. सोलह कहाँ पे सर है, सोलह जो है ऑप्शन डी में, तो इसलिए सही है, ठीक है सर। पचपन क्वेश्चन का डी वाला सही है।
अगला क्वेश्चन छप्पनवा क्वेश्चन सर देखिए, सैंतालीस का वर्ग माइनस पैंतालीस वर्ग, ये सर ये सूत्र पे लगेगा, A square minus B square में, जहाँ पे होता है सर आप लोग पढ़े होंगे, इधर ही देखा दे रहा हूँ आपको, ए प्लस बी एक कोष्टक में, कोष्टक में ए माइनस बी, इसी पर रख करके निकाल लेंगे तो उत्तर क्या आएगा सर आपका, मैं बता दे रहा हूँ, सॉरी पन्ना निकल गया क्या, चलिए निकल गया तो इसको हटा दीजिए, दबाव पड़ा ना इसलिए निकल गया। छप्पन क्वेश्चन तो यही आएगा सर, निकाल लीजिएगा आप लोग। यदि बारह के घन में से बाईस का वर्ग घटाया जाए तो क्या आएगा, बा-, बारह का घन आप लोग कर लीजिएगा और उसमें से बाईस का वर्ग घटा दीजिएगा, ये तो सर आप कर ही लेंगे, इतना आसान चीज़। तो इसके हिसाब से सत्तावनवा क्वेश्चन का जो आंसर है जो मैं निकाला हूँ वह है बारह सौ चौवालीस आया सर। इसका मान क्या है, इसका मान सर जानते क्या हो जाएगा, देखिए यहीं पे काट के मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये देखिए शून्य से शून्य कट जाएगा, इस शून्य से ये शून्य कट जाएगा तो सौ होगा, तो सौ भाई साहब डी में है तो ये सही। देखिए दो चार, मतलब ये बटे का मतलब है भाग कर देना, ठीक है सर। दो चार छः आठ दस बारह का औसत है, औसत पूछा गया है, औसत पूछा गया है, उनसठ क्वेश्चन में आपको औसत पूछा गया है, तो ये सात सही है। पाँच सौ का बीस परसेंट ज्ञात कीजिए, पाँच सौ का बीस परसेंट आपको ज्ञात करना है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। पाँच सौ का बीस परसेंट कैसे निकालेंगे, पाँच सौ का बीस परसेंट सर यहीं पे निकाल लीजिए, इधर ही जगह इधर निकाली, पाँच सौ का बीस परसेंट, पाँच सौ का मतलब गुणा बीस परसेंट बटे सौ परसेंट हटेगा, शून्य से शून्य कट जाएगा, इससे ये कटेगा, तो पाँच दूना दस, पाँच दूना दस और जीरो सौ, सौ होना चाहिए, सौ है क्या, यानी साठवां यही सही होना चाहिए, साठ का ये सर यही सही है, ठीक है सर। किसी वस्तु को डेढ़ सौ रुपये में बेचने पर पच्चीस परसेंट की हानि होती है, वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? बहुत बढ़िया सवाल, देखिए सर, किसी वस्तु को डेढ़ सौ रुपये में बेचने पर पच्चीस परसेंट की हानि हो जाती है, किसी वस्तु को डेढ़ सौ रुपये में बेचने पर पच्चीस परसेंट की हमें सर हानि प्राप्त हो रही, तो वो वस्तु दो सौ है। ये मैं लगाया हूँ, आप लगा लीजिएगा, मैं बता दे रहा हूँ। एक वृत्ताकार बाग का व्यास दो सौ दस मीटर है, उसका क्षेत्रफल क्या होगा? क्षेत्रफल, अगर क्षेत्रफल की बात किया जाए दोस्तों बासठवां लगाया गया क्वेश्चन, अगर नहीं कहेंगे डिटेल में बताऊंगा नहीं, फटाफट मैं बता दूंगा, आप लोग लगा के वीडियो वहाँ पे रोक करके देख लेंगे। बासठवें का ये क्वेश्चन है, ये आ रहा है। निम्न में से सम संख्या सात, सम संख्या नहीं है, सात नहीं है। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग आप जानते हैं एक सौ अस्सी होता है। बत्तीसवां टोक्यो ओलंपिक 2021 का आयोजन किस देश में हुआ? जापान देश में हुआ था। बारहवां आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 का विजेता कौन है? 2019 का विजेता, 2019 का विजेता कौन बताइए, कमेंट करिए सर। इंग्लैंड है क्या, बताइए। उन्नीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, दो हज़ार उन्नीस का वर्ल्ड कप विजेता कौन है? इंग्लैंड है, पंद्रह में तो ये ऑस्ट्रेलिया जीती है, उन्नीस में इंग्लैंड जीती है। कौन जीती है सर? इंग्लैंड जीती है, ऑस्ट्रेलिया नहीं। ऑस्ट्रेलिया अभी अभी जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ जीती सर। इंग्लैंड सर जीती, पहली बार इंग्लैंड जीती है। अगर मैं सर बात करूँ तो अगर इसके बारे में डिटेल अगर लेना चाहेंगे तो भी मैं बता दूंगा। 1975 में पहला वर्ल्ड कप सर खेला गया था, जिसकी विजेता आपकी वेस्ट इंडीज़ थी, डब्ल्यू से वेस्ट इंडीज़ समझिएगा। फिर देखिए सर उन्नीस सौ उन्यासी में हुआ था, इसकी भी वेस्ट इंडीज़ विजेता थी। फिर सर उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था, इसका विजेता भारत थी। फिर सर सत्तासी में हुआ था, उन्नीस सौ सत्तासी में पहली बार ऑस्ट्रेलिया जीती थी सर सत्तासी का। फिर सर सत्तासी के बाद फिर उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में सर पाकिस्तान जीती थी, पाकिस्तान जीती थी मुझे जहाँ तक याद है। उन्नीस सौ छियानवे में सर श्रीलंका जीती थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में सर ऑस्ट्रेलिया जीती थी। फिर दो हज़ार तीन में ऑस्ट्रेलिया जीती थी और दो हज़ार सर सात में भी ऑस्ट्रेलिया जीती थी। दो हज़ार ग्यारह में पहल भारत दूसरी बार जीती धोनी की अगुवाई में, मुंबई में हुआ था फाइनल, वानखेड़े स्टेडियम में छक्का लगा करके फिर माने कि कौन गेंदबाज गेंदबाजी कर रहा था श्रीलंका, उसके ऊपर छक्का लगा के भाई साहब जीते थे। 2015 में सर हुआ, इसमें इसको भी ऑस्ट्रेलिया जीती थी। 2019 का जो वर्ल्ड कप हुआ था इंग्लैंड में, उसे इंग्लैंड पहली बार जीती थी, ठीक है सर, न्यूजीलैंड को हरा करके, जहाँ तक मेरा अनुमान है। आप भी बताइए अगर गलत होगा सर तो। इसमें से अगर कोई त्रुटि होगा तो आप कमेंट करेंगे, वैसे होना नहीं चाहिए कि याद की हुई चीज़ बता रहा हूँ। तो सर आगे बढ़ते हैं। सूरत किस नदी पे है? सब जानते हैं, तापी नदी पे है। भारत की प्रमुख खाद्य फसल, खाद्य फसल कौन है? चावल भैया है। चावल ज़्यादा हम लोग भी खाते हैं, चीन वाले भाई लोग खाते हैं। मोबाइल फ़ोन का आविष्कार मार्टिन कूपर की है, हम लोग कई बार पढ़े हैं जीके जीएस में। भारत निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन थे? सिद्धार्थ जी हैं, परम नहीं है। परम क्या है? एक प्रकार का ये भी कंप्यूटर ही है। अगर परम की सर बात किया जाए तो परम भी एक प्रकार का सर कंप्यूटर है, इसको सुपर कंप्यूटर के नाम से जानते हैं, बहुत फास्ट काम करता है सर। अगर सर मेघा, मेघा एक प्रकार का ये हो तो हमें मालूम नहीं, आप बताएंगे। डी है साइबर, साइबर एक प्रकार की गैर कानूनी संस्था है जिसके देख रेख करता साइबर होता है, जहाँ पे हम लोग काम करते हैं, कंप्यूटर से संबंधित ये भी होता है और नियम कानून से भी संबंधित। खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो भारत रत्न तो दिया नहीं जाता, अर्जुन द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है सर। पद्मश्री और अर्जुन पुरस्कार, भारत रत्न आप पढ़ डालिएगा। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं। आई.पी.एल 2021 का खिताब सी एस के यानी चेन्नई सुपर किंग जीती है। इसके पहले कौन थी जीती थी? इनमें से कोई नहीं, आरसीबी दिया ही नहीं गया, मुंबई के देना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे इनमें से कोई नहीं, हमें मुंबई देना चाहिए था, ठीक ना, क्योंकि वो विजेता मुंबई रही है, ठीक है। निम्न में से सिक्किम की राजधानी सिक्किम गंगटोक होगी। गंगटोक कहाँ है भाई? ये है। वर्तमान में बिहार के मुख्यमंत्री हैं तो नीतीश कुमार साहब हैं, आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के हैं, ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की हैं, भूपेंद्र पटेल जो है गुजरात के शायद हैं। ठीक है सर। अगला, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो पच्चीस थे। पच्चीस कहाँ दिया? सी में दिया है। भारत का सबसे छोटा राज्य जो है, जी हाँ, भारत का सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से गोवा, उसके बाद मिजोरम है, उसके बाद पंजाब है, उसके बाद सिक्किम है। ठीक है सर। नहीं नहीं सर, गोवा पहले स्थान पे, दूसरे स्थान पे आपका सिक्किम साहब हैं, तीसरे स्थान पे मिजोरम भैया हैं, चौथे स्थान पे पंजाब जी हैं। ठीक है सर। अगला बढ़ते हैं। कोरोना को महामारी घोषित करने वाला राज्य हरियाणा साहब ने किया था, हरियाणा जी ने किया था। कोरोना को महामारी घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य हरियाणा है। और मौत की अगर बात की कर्नाटक में हुई है। ठीक है सर, वो शायद मिलेगा, जी हाँ मिल भी गया। अगला प्रश्न देखिए, कोरोना वायरस से भारत के किस राज्य में पहली मृत्यु हुई थी? वो है भैया कर्नाटक। चल कर्नाटक अभी तेरे को बता रहा हूँ, नहीं राजू श्रीवास्तव कमेटी करते हैं, वो शब्द मुझे मिला था। निम्न में से उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह नहीं है भैया। तीर तो उसमें है, धनुष भी लगा हुआ है, मछली भी लगी हुई है, तीनों चीज़ लगी हुई है, लेकिन मोर नहीं है उसमें, तो इसलिए मोर सही होगा। ठीक है सर। आरबीआई के लोगों में कौन सा पेड़ चित्र है? आरबीआई के लोगो, लोगो का मतलब होता है, आप पढ़ेंगे जब कंप्यूटर सिस्टम में सब बताया जाता है। आरबीआई के लोगों में कौन सा पेड़ चितु है, चित्र चिन्हित है होना चाहिए, बहुत मिस्टेक हुआ। खजूर, नारियल, ताड़, तो ये ताड़ सही है। ठीक है सर। अगला प्रश्न क्या, बयासीवें क्वेश्चन, मूंगफली के उत्पादन में भारत का प्रथम राज्य कौन है? गुजरात जी हैं, गुजरात भाई है। सास बहू का मंदिर कहाँ स्थित है? उदयपुर में है, उदयपुर राजस्थान में है सर। जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक आप सभी लोग जानते हैं महावीर जी को माना गया है। कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? तो आंध्र प्रदेश का है। कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा किया? इल्तुतमिश साहब ने किया था। बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? अकबर जी ने करवाया था। निम्नलिखित में एक्सेप्ट का अर्थ क्या है? स्वीकार करना, ये तो सही बात है। कबूल करना भी है, उर्दू शब्द हो सकता है, अरबी शब्द है। उठाना भी है और इनकार करना यही सही है। ठीक है सर। यदि ए बी सी बराबर, यदि ए बी सी बराबर छः हो तो कहने का मतलब देखिए ए बी, ए एक पे आता है, बी दो पे आता है, सी तीन पे आता है, तीन ही हो गया नहीं तो जोड़ ही दीजिए सबको सर, एक दो तीन, तो तीन दो पाँच एक छः, तो छः होता है, छः होना चाहिए सर। ये जो दिख रहा है आपको ये छः जी हैं। हो तो G H I, G H I का मान हो जाएगा मेरे हिसाब से चौबीस, चौबीस दिया किसी ऑप्शन में, चौबीस की छब्बीस होगा। जी कितने पे आता है? हम्म, हाँ हाँ चौबीस सही है सर, ठीक। एक व्यक्ति एक लड़की को इशारा करते हुए कहा कि वह, वह मेरे इकलौते दादा के इकलौते पुत्र की पत्नी की बहन है, तो बताइए कि लड़की का व्यक्ति से क्या संबंध है? जाहिर सी बात है, क्या संबंध है? मौसी जी की होना चाहिए। कैसे होगा थोड़ा सा देखते हैं। लड़की को इशारा करते हुए मतलब एक व्यक्ति, व्यक्ति मतलब अपने ही को मान लीजिए, ये मैं अगर मान लीजिए मैं एक लड़की की तरफ इशारा कर रहा हूँ, एक लड़की को इशारा करते हुए कहा कि वह मेरे इकलौते दादा, इकलौते दादा यानी कि मेरे दादा, मेरे दादा का मतलब मेरे पिता के पिता, तो मेरे पिता के पिता जो है दादा हो जाएंगे।
मेरे पिता के पिता इकलौते, मतलब वह मेरे इकलौते दादा के इकलौते पुत्र के, इनके मेरे दादा के इकलौते पुत्र यानी कि मेरे पिता, यानी कि मेरे पिता, पिता इकलौते पुत्र के पत्नी, पत्नी की बहन, यानी इकलौते पुत्र के पत्नी यानी मेरे माता की, नहीं, इकलौते दादा के इकलौते पुत्र यानी मेरे पिता के पत्नी की बहन, मेरे पिता की पत्नी की बहन यानी मेरे पिता, मेरे पुत्र के पत्नी की बहन है। तो एक मिनट सर, इकलौते दादा के इकलौते पुत्र यानी कि मेरे पिता के पत्नी की बहन, मेरे मेरे पुत्र के पत्नी की बहन, एक मिनट सर मैं कंफ्यूजन हो रही है थोड़ा सा। इकलौते दादा के इकलौते पुत्र यानी मेरे पिता के पत्नी, पिता के इकलौते पुत्र के पत्नी, इकलौते पुत्र, इकलौते पुत्र की पत्नी, इकलौते पुत्र, इकलौते पुत्र के पत्नी, ते पुत्र के पत्नी की बहन है। तो बताइए कि लड़की का व्यक्ति से क्या संबंध है? बुआ होगा कि मौसी होगा? थोड़ा सा एक बार हम बैठाना पड़ेगा, एक बार फिर से पढ़ते हैं सर, वो बैठ जाएगा। एक व्यक्ति एक लड़की को इशारा करते हुए कहा कि वह मेरे इकलौते दादा के इकलौते पुत्र यानी कि मेरे पिता के पिता यानी दादा के पुत्र यानी मेरे पिता की बहन है, पुत्र की पत्नी की बहन है, पुत्र की पत्नी की बहन कहते हैं, पुत्र की पत्नी की बहन है। तो बताइए कि लड़की का व्यक्ति से क्या संबंध है? इकलौते दादा के इकलौते पुत्र, इकलौते दादा के इकलौते पुत्र के पत्नी, अच्छा सॉरी सॉरी पुत्र के पत्नी यानी पुत्र के पत्नी यानी मेरे पिता, अरे मेरी मौसी होगा, ज़ाहिर सी बात है, जब मौसी सही है, मौसी सही है, क्लियर होगा, क्योंकि मेरी माता की जो बहन होगी वो तो मेरी मौसी ही तो लगेगी, यही चीज़ है सर। ठीक, thank you. <clears throat> सही सही। अगला सर, भिन्न छांटना, भिन्न क्या मतलब ये बीस दो से कट जाएगा, ये छब्बीस है, ये सब दो से कटेगा, सत्ताईस भिन्न होगा। अगला देखिए सर, जिस प्रकार से जान को एक दो तीन लिखा जाए इसी को क्रम से लिख दीजिए और फिर उसी को उल्टा कर देंगे तो मेरे हिसाब से कौन सा आएगा, बत्तीस इकतीस आना चाहिए सर। करिए आप, करिए, देखिए आ रहा है कि नहीं आएगा, आप कर लीजिएगा। भारतीय संविधान में कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो पच्चीस कहीं दिया है, डी वाला सर सही है। भारतीय संविधान को पच्चीस भागों में बांटा गया सर, कितने भागों में बांटा गया, पच्चीस भागों में बांटा गया। अगला क्वेश्चन सर, सबसे लौणी सागर सर आप लोग जनबा करते हैं, मृत सागर है। अब देखिए सर, ये शब्द कोई के अक्षरों से नहीं बनाने वाला शब्द है तो नेम सर है। एक लड़की अपने घर से पूर्व की दिशा में तीस मीटर चलकर फिर बाईं ओर मुड़कर चल, ये तो प्रश्न है गलत लिखा गया, इसको तो कोई मतलब है नहीं। इन कड़ियों पर गौर करें, सात दस आठ ग्यारह नौ बारह में अगली संख्या कौन सी होनी चाहिए, तो अगली संख्या सर दस होगी। कैसे होगी देखिए, सात सात तीन दस, ठीक ना। दस में से दो घटाएंगे घटाएंगे तो आठ हो जाएगा, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह में से दो घटाएंगे नौ, नौ तीन बारह, बारह में से तीन घटाएंगे तो नौ, अरे बारह में से एक मिनट सर, दस तीन दस, सात तीन दस, दस में से दो घटाएंगे तो आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह में से दो घटाएंगे तो नौ, नौ तीन बारह, बारह में से दो घटाएंगे तो दस, इस तरह से ये दस होगा, ठीक। अंग्रेजी वर्णमाला में ओके बाएं चौथा अक्षर के हो, ये तो देखते ही आ जाएगा। बेमेल बताना, बाघ डॉल्फिन, देखिए सर निन्यानवे क्वेश्चन, निम्न में से बेमेल पता लगे, बेमेल का मतलब जो मिलता ना हो। अब देखिए पहला दिया बाघ, दूसरा दिया डॉल्फिन, तीसरा दिया जेबरा, चौथा दिया है मगरमच्छ। अब देखिए सर इसको ध्यान से देखना है हम सभी को। अब देखिए इसको ध्यान से सर देखना। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर मैं डिटेल से बताता तो वीडियो और भी लंबी हो सकती थी, वैसे भी मैं देख रहा हूँ कि लगभग आधे घंटे की पहुँचने वाली है। निम्न में से बेमेल का पता लगाइए। बाघ क्या भैया, ये तो मांसाहारी है, मांस खाता है। डॉल्फिन भी एक प्रकार की मछली है, भी मछलियों, छोटी मछलियों को गड़क जाती है। मगरमच्छ भाई साहब भी ये खतरनाक होता है, भी तो जीव फीव खाता होगा, सॉरी। जेबरा जो है चित्तीदार घोड़ा कहा जाता है, घोड़ा घासी खाता है, यही सही होगा, सबसे अलग है तो यही सर बेमेल होना चाहिए। निम्न में से विषम जोड़े का चयन करें। बांग्लादेश में टका चलती है, जाहिर सी बात है। चीन में युआन चलती है, जाहिर सी बात है। भारत का रुपया चलता है, आप लोग जानबे करते हैं। इंग्लैंड में डाल नहीं चलता, डाल डॉलर चलता है, लेकिन इंग्लिश डॉलर चलता है, तो यही सबसे यही गलत होगा, सॉरी। यह संस्था आपके उज्जवल भविष्य की कामना करती है, जी बिल्कुल करनी ही चाहिए। धन्यवाद, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद सर।